नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे दोस्तों राजमा और छोले की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी, वो भी बहुत ही आसान विधि के साथ। दोस्तों हमने एक कटोरी राजमा और एक कटोरी छोले लिए हैं और उन्हें पूरी रात भिगो दिया है। दोस्तों गैस पर हमने अपना कुकर चढ़ा लिया है और अपने छोले और राजमा अपने कुकर में डालेंगे और इसमें हमने तीन कटोरी पानी डाला है। अब हम इसमें एक छोटी चम्मच नमक डालेंगे और कुकर का ढक्कन बंद करेंगे और सात से आठ सीटी आने देंगे। हमने एक लहसुन की गांठ और दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं और तीन मीडियम साइज़ के टमाटर, एक प्याज, तीन चार हरी मिर्च और एक अदरक की गांठ ली है और हमने अपने प्याज को बारीक बारीक काट लिया है और अपने लहसुन, प्याज और टमाटर का पेस्ट बना लिया है। अब हमारी सात आठ सीटी आ चुकी है और आप देख सकते हैं हमारे छोले और राजमा अच्छी तरीके से उबल चुके हैं और बिल्कुल मुलायम हो चुके हैं। आपको भी सात और आठ सीटी ही देनी है। अब हमने गैस पर अपना कुकर चढ़ा दिया है और इसमें एक बड़ा चमचा सरसों तेल डालेंगे और तेल को अच्छी तरीके से गर्म होने देंगे। और हमने नमक, हल्दी, गरम मसाला, पिसा हुआ धनिया, तीखी लाल मिर्च और रंग वाली मिर्च का प्रयोग किया है। अब हमारा तेल गर्म हो चुका है तो हम इसमें एक चुटकी हींग डालेंगे और इसमें अपने सभी कटे हुए प्याज डालेंगे। और चमचे की सहायता से प्याज को चलाते हुए ब्राउन होने तक भूनेंगे। अब हमारे प्याज भी ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसमें अपना लहसुन और प्याज का पेस्ट डालेंगे। इसे भी चमचे की सहायता से प्याज के साथ मिलाएंगे और अच्छी तरीके से एक से दो मिनट तक भूनेंगे तेज़ आंच पर, ताकि लहसुन और प्याज का कच्चापन निकल सके। अब दोस्तों हमारा लहसुन और प्याज का पेस्ट भी अच्छी तरीके से पक चुका है। अब हम इसमें अपने खड़े मसाले डालेंगे, काली मिर्च, लौंग, तेज़पत्ता और इन्हें भी चमचे की सहायता से अपने लहसुन और प्याज के पेस्ट के साथ मिलाएंगे। अब हम इसमें अपना टमाटर का पेस्ट भी डालेंगे और चमचे की सहायता से चलाते हुए लहसुन और प्याज के पेस्ट के साथ अच्छी तरीके से मिलाएंगे और गैस का फ्लेम हाई रखना है।
और अब हमारा लहसुन, प्याज और टमाटर का भी पेस्ट पक चुका है। अब हम इसमें अपनी हरी मिर्च और थोड़ी सूखी खड़ी लाल मिर्च डालेंगे। आप दोस्तों हरी मिर्च और लाल मिर्च डाल भी सकते हैं और नहीं भी। अब हम इसमें अपने सभी नमक, मिर्च और मसाले को डालेंगे और चमचे की सहायता से चलाते हुए अच्छी तरीके से अपने लहसुन, प्याज और टमाटर के पेस्ट के साथ मिलाएंगे और गैस का फ्लेम हाई रहने देंगे। और इससे हमारा लहसुन और प्याज का पेस्ट बहुत ही अच्छी तरीके से पक जाएगा। अब हमारा लहसुन, प्याज और टमाटर का पेस्ट बिल्कुल अच्छी तरीके से पक चुका है और इस पर रंग भी आ चुका है और इसने तेल भी छोड़ दिया है, आप देख सकते हैं। अब दोस्तों हम अपने उबले हुए राजमा और छोले भी अपने लहसुन, प्याज और टमाटर के पेस्ट में डाल लेंगे और चमचे की सहायता से चलाते हुए अच्छी तरीके से मिलाएंगे। और दोस्तों पानी हमारा राजमा और छोले में पहले ही था, तो हम इसमें सिर्फ एक छोटी कटोरी पानी डालेंगे। आप पानी ज़्यादा या कम भी डाल सकते हैं। अगर आपको तरी गाढ़ी रखनी है तो इतना ही पानी बहुत है, नहीं तो आप पतली तरी चाहते हैं तो एक गिलास भी पानी डाल सकते हैं। अब दोस्तों हम कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और सिर्फ चार सीटी आने देंगे। अब हमारी चार सीटी आ चुकी है और हम कुकर का ढक्कन खोलेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों हमारी छोले और राजमा की सब्ज़ी बिल्कुल अच्छी तरीके से बनके तैयार है। इस पे रंग भी बहुत ही अच्छा आया है और इसमें से महक भी बहुत ही अच्छी आ रही है। अगर दोस्तों आपको हमारी छोले और राजमा की रेसिपी पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना।